तो हाई गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हो गई। आज की इस वीडियो में जो हम लोग देखने वाले हैं कि Ford मोटर्स जो है India में जो है वापस से जो है अपनी जो है नाम की कमाई कैसे कर पाई उसके जाने के बाद में। इस विषय पे जो है बात करना इसलिए इतना जरूरी है क्योंकि ऐसा तो क्या हुआ कि इतने सालों से जो है India में गाड़ियों को बेचने वाला Ford जो जादू दिखाना था उनको अपने कस्टमरों पे, जो अपने ग्राहकों पे, वो जादू जो है उनके जाने के बाद में ही हो पाया। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक और लगे सब्सक्राइब भी कर देना ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। तो चलिए हमेशा की तरह जो है एकदम शुरू से शुरू करते हैं। Ford जो है India में साल 1995 में आई थी। Ford मोटर्स जो है शुरू से जो है उतनी लेजी कंपनी भी नहीं थी और इतना ज़्यादा अपडेटेड रहने वाली कंपनी भी नहीं थी कि टाइम टू टाइम अपने प्रोडक्ट को जो है अपडेट करती रहे और एकदम छोड़ भी नहीं देती थी, ऐसी कंपनी थी। इन्होंने जो है सेल्स की रफ्तार तब पकड़ी जब जो है उन्होंने मार्केट में जो है Ford endover और सबसे ज़्यादा मार्केट तब आया जब आए अपना Ford की इको स्पोर्ट, जो पब्लिक को जो है काफ़ी ज़्यादा पसंद आई, लेकिन उनकी जो है थोड़ी बहुत जो है गेम चला रही थी Ford free style, Ford Figo, लेकिन ये काफ़ी सारे ये प्रोडक्ट तो थे ही मार्केट में, लेकिन उसकी मेन नैया टिकी हुई थी Ford इको स्पोर्ट पे। ये तो चलो हो गई प्रोडक्ट के बारे में बातें, लेकिन इसी प्रोडक्ट को लेकर जो है अब देखो एग्जाम्पल के लिए ये प्रोडक्ट लॉन्च हुआ था जून 2013 को, यानी इको स्पोर्ट हुई थी लॉन्च जून 2013 को, और वहां पर उसको लॉन्च होने के बाद में जो है साल 2021 में जो है इसी प्रोडक्ट को जो है मतलब बेचा जा रहा था, थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस के साथ में, कोई मेजर बदलाव नहीं था, कोई नेक्स्ट जनरेशन नहीं थी। इंटीरियर और एक्सटीरियर जो है अपने हिसाब से मतलब थोड़ा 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 वो अपडेट करे जा रहे थे, लेकिन उतना भी नहीं, जिसकी वजह से जो है पब्लिक को जो है बोरियत फील होने लगी थी, इसलिए जो है वो अदर ऑप्शन को ज़्यादा देखते थे। क्योंकि Ford जो है अमेरिकन मोटर कंपनी थी, तो वो जो है थोड़ी बहुत जो है क्वालिटी में टोयोटा को भी टक्कर देती थी, इसलिए ये तो पक्का था कि पब्लिक को उस पर थोड़ा बहुत ही सही लेकिन ट्रस्ट बैठ गया था। ये तो चलो हो गई बात कंपनी के बारे में, कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में, लेकिन ये जो है अपना धीरे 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 अपना पिकअप पकड़ रही थी। लेकिन उसी समय पे 9 सितंबर 2021 को जो है ये लोग बताते हैं कि हम जो है India छोड़ के जा रहे हैं, क्योंकि हमारा ये जो है India में जो है मैन्युफैक्चरिंग करना और यहाँ पे गाड़ियों बेचना अब जो है हमको महंगा पड़ रहा है या फिर हमको नुकसान हो रहा है। तो उन्होंने क्या किया, इसको जो है पब्लिकली बता दिया कि हम जो है India से जा रहे हैं। तो मंजर ये रहा कि ये जो है न्यूज़ सुनते ही पब्लिक को लग गया झटका बड़े वाला। सब लोग जो है Ford की जो है मतलब कोई होता है ना, अगर कोई किसी की डेथ हो जाती है तो उसकी सारी अच्छी बातें की जाती है। तो Ford मोटर्स की जो है जितनी भी सारी अच्छी बातें थी, जितनी भी वो है उसमें खूबियाँ थी, वो भर भर के जो है सोशल मीडिया पे डालने लगे लोग कि Ford चली जाएगी तो हमारे पास से ये चला जाएगा, ये चला जाएगा, ये इतनी अच्छी गाड़ियाँ चली जाएंगी, Ford endover चली जाएंगी, Ford इको स्पोर्ट चली जाएंगी, इनकी रिलायबिलिटी चली जाएगी। जिन्होंने गाड़ियाँ खरीद रखी थी उनको तो 10 साल सर्विस मिलने वाली थी, लेकिन फिर भी वो निराश तो थे ही। साथ में सेकंड हैंड गाड़ियों की जो है डिमांड वो कम होने वाली थी।
लेकिन समय ने कुछ ऐसा रूप बदला कि लेकिन पब्लिक के द्वारा दी गई हुई वाइब्स सोशल मीडिया पे इतनी ज़्यादा वायरल हुई, इतनी ज़्यादा वायरल हुई कि ये जो है मतलब जितने भी Ford मोटर्स की गाड़ियाँ अवेलेबल थी मार्केट में, उनकी डिमांड बढ़ा दी, उतनी ज़्यादा उसकी तारीफें हुई। जहाँ पर जो है कोई मैन्युफैक्चरर अगर जो है इंडिया छोड़कर जा रहा है तो उसकी जो है डिमांड जो है कम होने लगती है, या फिर कोई भी मतलब अपना धंधा छोड़ के जा रहा है तो उसके प्रोडक्ट कौन ही खरीदेगा। लेकिन यहाँ पर उल्टा हुआ कि ये जो है जाएंगे तो ये ये हो जाएगा और इनके प्रोडक्ट तो इतने अच्छे हैं, तो इतने प्रोडक्ट इतने अच्छे हैं इनके, वो वाइस इनकी चल गई, तो कुल मिला के इनका जो है प्रोडक्ट की सेकेंड हैंड मार्केट में डिमांड बढ़ने लगी। लेकिन जो है अभी भी मंजर ये रहा था कि Ford तो तय कर ही चुकी थी कि हम जा रहे हैं भाई, हम तो जा रहे हैं, हमको तो रहना ही नहीं है यहाँ पे। तभी आता है कहानी में एक ट्विस्ट कि Ford ने अपना जो है दो प्लांट India में पहले से जो है स्टेब्लिश कर लिया था। बोले तो Ford अपने India में जो मैन्युफैक्चरिंग करता है उसमें से उसके मेनली दो प्लांट थे, एक था गुजरात में सनंद वाला और जो है दूसरा था चेन्नई वाला। उसमें से जो है चेन्नई वाला प्लांट जो है बोले तो इकोनॉमिकली बहुत ही ज़्यादा बढ़िया जगह पर वो स्थित था, तो उसकी वैल्यू भी ज़्यादा होनी चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात ये है कि जो प्लांट गुजरात में स्थित था वो टाटा मोटर्स ने जो है खरीद लिया था। लेकिन बात आई जब चेन्नई वाले प्लांट को खरीदने की या फिर Ford के द्वारा बेचने की, तो वो जो कई सारे ब्रांड आए उसको खरीदने के लिए, लेकिन उसने जो है देने से इनकार कर दिया। बोले तो शायद उसको पैसा कम मिला होगा, क्या हुआ होगा वो तो वही जाने, उनका मन बदल गया होगा, वो तो वही लोग जाने, लेकिन उन्होंने कर दिया मना। तो पब्लिक में जो है ये बातें होने लगी कि Ford शायद वापस आएंगी, शायद वापस आएंगी, लेकिन उनका कोई जवाब नहीं था। लेकिन साल 2023 के आखिर में जो है उन्होंने अपनी नए Ford endover को जो है India के लिए पेटेंट जब करवाया, तब जो है उसका समझ आ गया कि भाई नहीं, ये कंपनी वापस आ रही है और अपने नए प्रोडक्ट को लेकर वापस आ रही है। लेकिन India में मैन्युफैक्चरिंग करने का इनका भी ये कारण है कि ये लोग जो है ये सोचते हैं कि देखो और चाइना जो है कितना ही बड़ा जो है कार मार्केट हो, लेकिन चाइना में जो है अभी इकोनॉमिकल क्राइसिस जो है उतना ख़त्म ही नहीं हुआ। जो पहले वाइब्स आई थी ना वो ख़त्म ही नहीं हुई। गाड़ियों पर वहाँ पर जो है 30 से 35, कई कई गाड़ियों पे तो 40% का डिस्काउंट है, लेकिन वहाँ पर जो है डीलरशिप ऐसी खाली पड़े हैं, कोई गाड़ियाँ नहीं खरीद रहा। और बात कर रहे अपने डेवलप कंट्री की जो है अमेरिका, तो भाई वहाँ तो वही पहले से जो है अपने जो है स्टेब्लिश कर चुके हैं। बाकी बचा India, तो India में भाई जो टैक्सेस है वो जो है ज़्यादा है, लेकिन वो जो है जो एक्सपोर्ट है उस पर ज़्यादा है, ना कि यहाँ पर जो बनने वाली गाड़ियाँ हैं उन पे। बेशक से हमारे यहाँ एक्सपोर्ट ड्यूटी जो है 100% है, लेकिन जो है यहाँ पर लोकली मैन्युफैक्चरिंग करके वो बाहर तो एक्सपोर्ट कर ही सकता है ना। और सबसे अच्छी बात यह है कि India में जो है चीप लेबर मिल जाते हैं। तो उन्हीं कुछ कारणों की वजह से जो है India में जो है Ford ने अपना चेन्नई वाला प्लांट बेचा नहीं और जो है सोच लिया कि हम यहीं पे मैन्युफैक्चरिंग करेंगे और अगर समझ ज़्यादा आ गया तो यहीं पे जो है गाड़ियाँ लॉन्च करके वापस से अपना जो है धंधा चलाएंगे। बाकी कैसी लगे वीडियो, वीडियो अगर जरा सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और लगाए सब्सक्राइब कर देना ऐसी और वीडियो के लिए।